जैश्री राम दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल सनातन वास्तु शास्त्र में एक बार फिर नई वीडियो के साथ आईए जानिये दोस्तों आज के इस वीडियो में हम उन राशियों के बारे में बात करने जा रही हैं जिनके लिए यह समय काफी अच्छा रहने वाला है उन पर ग्रहों और नक्षत्रों की क्रिपा से हर क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं और जो लोग नौकरी का व्यापार कर रही हैं उन्हें अच्छी खबर मिल सकती है तो आएए एक एक करके इन भाग्यशाली लो हो सकता है आपके घर का माहौल खुशनुमा रहेगा पार्टनर्शिप में आप कोई नया बिजनेस शुरू कर सकते हैं आपको अपने व्यवसाय को तेजी से बढ़ाने के लिए उत्तोलन मिलता है आपको इस समय अच्छे अंग प्राप्त हो सकते हैं आप बड़े अधिकार का पक्ष लेने में सफर रहेंगे आपके सभी अधूरे काम पूरे हो सकते हैं महत्वपूर्ण मामलों में आपको अच्छे परिणाम मिल सकते हैं आप जरूरतमंद लोगों की मदद भी कर सकते हैं आपके सभी कार्य समय पर पूरे हो सकते हैं आपको खुद पर नियंत्रन की जरूरत है किसी से भी बात करते समय साबधानी बरतनी चाहिए इस समय आपको अच्छे परिणाम की प्राप्ती होगी आप इस समय किसी यात्रा पर जाने का मन बना सकते हैं महत्वपूर्ण मामलों में फैसला आपके पक्ष में हो सकता है इसे देखने के लिए आपको जावास्क्रिप्ट सक्षम करना होगा आप सही दिशा में आगे बढ़ सकते हैं सामाजिक शेत्र में मान सम्मान बढ़ सकता है परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं आप भगवान की कूजा में व्यस्त रहेंगे जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा आपके लंबे समय से रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं आपकी आएमे जबरदस्त वृध्धी होने की संभावना है आपको अपने व्यवसाय को तेजी से बढ़ाने के लिए उत्तोलन मिलता है आपके विरोधी निराश हो सकते हैं आपके घर का माहौल खुशनुमा रहेगा माता-पिता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा आज रोजगार की दिशा में किया हुआ प्रयास सफल होंगे आप वेतन बढ़ा सकते हैं विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगा रहेगा आपको थोड़ा बाहर के खाने से बचने की जरूरत है नहीं तो आपको पेट संबंधी परेशानी हो सकती है किसी को उधार दिया हुआ पैसा चुकाया जा सकता है आपके गुप्ट शत्रू आपको निराश करेंगे जिससे आपको लाब होगा अब आप बोलेंगे कि यह भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं जिन्हें इस समय के दौरान इतने बड़े लाब मिलने वाले हैं तो आपको बता दें कि इन राशियों में मेश, मिथुन, सिन, धनु और कुम्भ राशी के लोग शामिल हैं वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में सच्चे दिल से जैमा लक्षमी और जै श्री राम लिखना ना भूले